Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए एक और mealplan लेके आई हूँ जो कि 900 calories mealplan है और जिससे आप 10 दिन में 10 किलो तक वज़न घटा सकते हैं, अगर diet plan को दिखाए गए तरीके से फॉलो करें तो। और ये एक सेल्फ टेस्टेड diet plan है, बहुत ही आसान है इसे फॉलो करने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सुबह उठ के सबसे पहले 6 से 7 बजे के बीच में 2 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर और उसके साथ गर्म पानी लेना है। इसे ख़रीदने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लिंक पे क्लिक करके इसे ख़रीद सकते हैं, या फिर अगर ये आपको लोकल मार्केट में मिल जाए तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। सुबह हमें ये पीना है। उसके बाद 8 से 9 बजे के बीच में ब्रेकफास्ट करना है। ब्रेकफास्ट में एक कैरेट सैंडविच लेना है और उसके साथ ब्लैक एक कप ब्लैक टी ले सकते हैं, ये ऑप्शनल है, अगर ब्लैक टी लेंगे तो चीनी के बिना। एक कैरेट सैंडविच बनाने के लिए हमें लगेगा एक गाजर, इसे मैं अच्छे से छील के ग्रेटर में ग्रेट कर लूँगी, और इसके साथ लगेगा एक क्यूकम्बर और एक टमाटो। ये सैंडविच में कोई भी सॉसेस या फिर मेयोनीज ऐड नहीं होगा। तो अभी क्यूकम्बर का स्लाइसेस निकाल लेते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ आधा ही क्यूकम्बर यूज़ किया और टमाटो का भी स्लाइसेस निकाल ले और गाजर को ग्रेट कर ले। और यहाँ पे हमें 2 स्लाइसेस ब्रेड ऐड करना है, ब्राउन ब्रेड या फिर मल्टीग्रेन ब्रेड यूज़ करें। मैं इसे थोड़ा सेंक ले रही हूँ दोनों साइड से, ये देखिए। अब 1 चम्मच कोकोनट ऑयल डालें। तेल गरम होने पर 1 चम्मच तिल डालें, यानी कि Sesame Seed. इसे थोड़ा फ्राई करें। उसके बाद ग्रेट किया हुआ गाजर डाल दें। इसे भी 1 मिनट पकाएं। ये देखिए। अब इसमें एक अंडा डालें, मिला दें और इसे 1 से 1.5 मिनट फ्राई करें। थोड़ा सा rock salt powder, black pepper powder, chilli flakes और ऑरिगानो डालें, मिला दें अच्छे से और थोड़ा फ्राई करें। ये बनाना बहुत ही आसान है और ये बनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अब इसमें चॉप किया हुआ धनिया पत्ता डाल दें, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो ना डालें। तो ये हमारा स्टफिंग रेडी है। तो ये ब्रेड के ऊपर में डाल दें और इसके ऊपर में क्यूकम्बर स्लाइसेस और टोमेटो स्लाइसेस डाल दें और थोड़ा सा नींबू का रस भी डालें। अब मैं इसे सेम पैन में थोड़ा टोस्ट कर ले रही हूँ, आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं। मुझे टोस्ट करके खाना ज़्यादा पसंद है। तो ये रहा मेरा ब्रेकफास्ट। इसके साथ 1 कप ब्लैक टी भी ले सकते हैं, मैं नहीं ले रही हूँ। ब्रेकफास्ट के 2 घंटे बाद एक मीडियम साइज़ का एप्पल ले।
एक से दो बजे के बीच में लंच करें। लंच में दो ओट्स का रोटी, उसके साथ एक बोल रायता और एक बॉयल्ड एग। ओट्स का रोटी बनाने के लिए हमें लगेगा आधा कप ओट्स। इसको मैं ग्राइंड करके पाउडर बना लिया, ये देखिए। और इसके साथ एक चौथाई कप आटा मिला दे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो बना ले। इसमें कोई भी नमक, चीनी, ऑयल वगैरह नहीं डालेंगे। ये देखिए, इससे मैं दो रोटी बनाऊंगी। ये ओट्स का रोटी का टेस्ट बिल्कुल आटे का रोटी का जैसा होता है। आप इसे घर पे ज़रूर बनाइए। जो लोग ओट्स खाना पसंद नहीं करते हैं वो ऐसे रोटी बना के खा सकते हैं। तो अब इसे मैं सेक लूँगी और हमारा ओट्स का रोटी तैयार है। रायता बनाने के लिए हमें लगेगा एक क्यूकम्बर चॉप किया हुआ, आधा गाजर चॉप किया हुआ, आधा टोमेटो चॉप किया हुआ और एक ग्रीन चिली चॉप किया हुआ, थोड़ा सा धनिया पत्ता, ये ऑप्शनल है। उसके साथ थोड़ा सा rock salt powder, chilli flakes और आधा नींबू का रस। और इसके साथ लो फैट दही ऐड करेंगे। अगर आपके पास लो फैट दही ना हो तो योगर्ट ऐड करें। मिला दें इन सारी चीज़ों को अच्छे से और ये हमारा रायता बनके तैयार है। ये रहा मेरा लंच, दो ओट्स का रोटी, एक बोल रायता और एक बॉयल्ड एग। मैं बॉयल्ड एग बाद में लूँगी, अभी मैं इसके साथ एक कप ब्लैक टी लूँगी। लंच के एक घंटा बाद फिर से एक मीडियम साइज़ का एप्पल लें। चार से पाँच बजे के बीच में इवनिंग स्नैक लें। इवनिंग स्नैक में एक छोटी कटोरी बॉयल किया हुआ चना ले सकते हैं या फिर तीन आलमंड्स और तीन वॉलनट्स लें। आठ से नौ बजे के बीच में डिनर करें और डिनर में एक सलाद लें। एक सलाद बनाने के लिए लगेगा एक क्यूकम्बर, इसको चॉप कर ले। इसके साथ एक टोमेटो, इसको भी चॉप कर ले। एक ग्रीन चिली और आधा नींबू का रस जो कि हम बाद में यूज़ करेंगे, और तीन अंडे का वाइट पार्ट यूज़ करेंगे। एक योक को निकाल दे और सिर्फ वाइट पार्ट यूज़ करें। ये देखिए, अभी इसको चॉप कर ले और इसमें डेढ़ चम्मच चॉप किया हुआ प्याज डालें, आधा नींबू का रस डालें, एक का वाइट पार्ट डालें, मिला दें, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डालें और तैयार है हमारा सलाद। कुछ पॉइंट्स याद रखना है। पॉइंट नंबर वन, दिन में चार लीटर पानी पिए। अब पूरा दिन नॉर्मल पानी के बदले में अगर आप गर्म पानी पिएंगे तो उससे रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा मिलेगा। पॉइंट नंबर टू, कोशिश करें हर दिन एटलीस्ट बीस मिनट एक्सरसाइज करने की। Point number three, breakfast, lunch और डिनर के पंद्रह मिनट बाद एक कप ग्रीन टी लें।
Point number four, junk food, cold drink, sweets ये सारी चीज़ें अवॉइड करें। भूख लगने से क्यूकम्बर, वॉलनट्स और आमंड्स खा सकते हैं। ये एक बहुत ही हेल्दी और इफ़ेक्टिव diet plan है वेट लूज़ करने के लिए। आप इसे ट्राई करें और मेरे साथ अपना रिज़ल्ट ज़रूर शेयर करें। अगर कुछ क्वेश्चंस हो ये diet plan को लेके तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले। फिर मिलते हैं एक और diet plan के साथ। तब तक के लिए हेल्दी खाएं और स्वस्थ रहें।